अनुशासन के बिना शासन, तलवार बिना है धार के, भवसागर में डोले नैया बिन माझी पतवार के। अपनी लिखी इन्हीं पंक्तियों से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और उम्मीद करती हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे स्वस्थ और खुशहाल होंगे। हर एक Mata pita के लिए उनके बच्चे बहुत ही स्पेशल होते हैं और सभी ये चाहते हैं कि उनके बच्चे जीवन में कुछ अच्छा करें, कुछ बेहतर करें। लेकिन जाने अनजाने Mata pita कुछ ऐसी गलतियां कर जाते हैं कि बच्चों का जीवन बेहतर बनने की बजाय तहस नहस हो जाता है। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि वो कौन सी गलतियां हैं जो Mata pita अक्सर करते हैं और उन्हें इन गलतियों को कभी भी नहीं करना चाहिए। तो बिना देर किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए, सबसे पहली गलती जो पेरेंट्स करते हैं वो ये है कि अपने बच्चों के बचपन को बहुत ही ज़्यादा इग्नोर करते हैं, बहुत ज़्यादा लापरवाह रहते हैं। अक्सर बहुत सारे पेरेंट्स को यही कहते सुना गया है कि अरे अभी तो बच्चा छोटा है, धीरे-धीरे बड़ा होगा, सब सीख जाएगा। लेकिन उनकी सबसे बड़ी गलती यही होती है, क्योंकि जो आदतें आपने बचपन में नहीं डाली वो आदतें बड़े होकर कभी भी आपके बच्चे में नहीं आ पाएंगी। चाहे आपके बच्चे की आदत अच्छी है या फिर आपके बच्चे की आदतें बुरी हैं, समय के साथ-साथ धीरे-धीरे दोनों ही मजबूत होती हैं। इसलिए मैं आपसे यही कहूँगी कि आप अपने बच्चों की बचपन से ही अच्छी आदतों की प्रैक्टिस कराइए, ताकि आपके बच्चे धीरे-धीरे समय के साथ जैसे बड़े हों तो उनके अंदर अच्छी आदतों का डेवलपमेंट और भी मजबूती से हो। इसके अलावा बहुत सारे पेरेंट्स ये भी कमेंट करते हैं कि हमारे बच्चे टीन एज में पहुंच चुके हैं, यानी कि 13 से 19 साल के बीच में आ चुके हैं और उनके अंदर बहुत सारी इधर-उधर की आदतें लग भी गई हैं। वो पेरेंट्स का बिल्कुल भी कहना नहीं मानते हैं। तो अब आप बताइए कि उनको कैसे सुधारा जाए। तो देखिए, अगर आपके बच्चे टीन एज में आ चुके हैं, आपकी बात नहीं सुनते, आपके साथ मिसबिहेव करते हैं, तो देखिए इसका सीधा-सीधा मतलब यही है कि आपने बच्चों के बचपन में किसी भी तरह का उन पर ध्यान नहीं दिया। उस समय तो आपने बच्चा कहकर उनको छोड़ दिया कि कोई बात नहीं, बड़े होकर सीख जाएगा। गलतियां तो वो बचपन में भी वही कर रहा था जो कि आज कर रहा है, बस अंतर इतना है कि उस समय आपने बच्चा कहकर टाल दिया था और आज आप उन गलतियों को इग्नोर नहीं कर पा रही हैं और आज आप बहुत ज़्यादा एम्बेरस फील करते हैं। तो सभी पेरेंट्स से मैं यही कहूँगी कि जिनके बच्चे छोटे हैं वो अभी से ही अपने बच्चों को अच्छी आदतों की प्रैक्टिस कराएं। केवल कहकर ना टालें कि ये काम कर लो, वो काम मत करो।
उनको लगातार प्रैक्टिस कराइए। और जिनके बच्चे बड़े हो गए हैं यानी टीनेज में आ गए हैं, उन सभी पेरेंट्स से कहूँगी कि आपने जो मेहनत बचपन में नहीं की, अब आपको डबल मेहनत करनी पड़ेगी अगर आप अपने बच्चों को सुधारना चाहते हैं। दूसरी गलती जो अक्सर पेरेंट्स करते हैं वो ये है कि अपने घर का माहौल बिल्कुल ठीक नहीं रखते। उन्हें ऐसा लगता है कि बच्चे स्कूल जा रहे हैं, अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, ट्यूशन जाके अपना काम ठीक ठाक कर लेते हैं, तो इसका मतलब है कि उनके बच्चे बिल्कुल ठीक ठाक ट्रैक पर चल रहे हैं और उनके घर का माहौल भी बिल्कुल सही है। तो देखिए, अगर आपके बच्चे सही से पढ़ाई कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ पढ़ाई से बच्चे की पर्सनैलिटी तो ग्रूम नहीं होती है। उसके लिए और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसका कि उसकी अपब्रिंगिंग में शामिल होना बहुत ज़रूरी है। मैं पर्सनली ऐसे बहुत सारे बच्चों को जानती हूँ जो पढ़ाई में बहुत अच्छे हैं, लेकिन जब वो जॉब के लिए बाहर निकलते हैं तो उन्हें बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। और फिर वो क्या करते हैं, अलग-अलग तरह की क्लासेस ज्वाइन करनी पड़ती हैं, जैसे कम्युनिकेशन क्लासेस, एटिकेट क्लासेस। क्यों? क्योंकि उनको ये पता ही नहीं होता कि किसी से बातचीत करने का सही तरीका क्या है, या फिर जिसके साथ वो बैठें तो उन्हें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। इन शॉर्ट, वो पढ़ाई में तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन वो सोशली बिल्कुल भी ग्रूम नहीं है। इसलिए पढ़ाई में बहुत अच्छे होने के बावजूद भी वो अपने करियर में सफल नहीं हो पाते और यहाँ तक कि अपनी लाइफ में भी वो आगे नहीं बढ़ पाते। तो देखिए, लाइफ में असफल होने का मुख्य कारण यही है कि आपका बच्चा किसी भी क्लास में जाके जानकारी तो हासिल कर लेता है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, लेकिन प्रैक्टिस ना होने की वजह से वो उन चीज़ों को फॉलो नहीं कर पाता। इसलिए सभी पेरेंट्स से कहूँगी कि अच्छी बातों की, अच्छी आदतों की बचपन से ही बच्चों को प्रैक्टिस कराइए। तो आप सोच रहे होंगे कि इन सारी बातों की प्रैक्टिस कैसे कराई जाए, तो देखिए, इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी टिप दे रही हूँ। देखिए, पेरेंट्स जो होते हैं वो ही बच्चे को सिखाने का काम करते हैं, इसलिए हर पेरेंट्स को अपने आचार, विचार और व्यवहार को हमेशा करेक्ट रखना चाहिए, यानी उनका एक एक एक्शन बिल्कुल सही होना चाहिए। तो अपनी बात को समझाने के लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल आपके साथ शेयर कर रही हूँ, बहुत ही ध्यान से समझिएगा इसको। मान के चलिए कि आपका बच्चा पढ़ नहीं रहा है, तो यूजुअली पेरेंट्स क्या करते हैं, वो यही कहते हैं कि पढ़ बैठ, नहीं तो दो थप्पड़ लगाऊंगा, या बहुत सी मदर्स भी कहेंगी कि पढ़ ले, नहीं तो इतना मारूंगी कि मुंह टेढ़ा हो जाएगा।
तो आपके हिसाब से ये बात बिल्कुल सही है। आप यही सोच रहे हैं कि अगर हम इतनी सख्ती नहीं करेंगे तो हमारा बच्चा नहीं पढ़ेगा, और सही भी है कि अगर आप सख्ती नहीं करेंगी तो बच्चा शायद ना भी पढ़े। लेकिन जो आपने भाषा का यूज़ किया है, जिस लैंग्वेज को आपने उसके सामने दिखाया है, उस लैंग्वेज से बच्चे ने ये सीख लिया कि अगर कोई आपकी बात ना माने तो हमें इसी तरह की भाषा का प्रयोग करना चाहिए। तो जब आपका बच्चा बड़ा होगा, पब्लिक में जाएगा और कोई उसकी बात नहीं मानेगा तो ऑटोमेटिकली उसके मुंह से यही निकलेगा कि दो थप्पड़ लगाऊंगा तो मुंह ठीक हो जाएगा। तो जब वो इस तरह की बात कहेगा तो लोग क्या कहेंगे? लोग यही कहेंगे कि इसको बिल्कुल भी तमीज़ नहीं है। तो अब आप इस बात को बहुत ही गहराई से सोचिए कि इस बच्चे ने वो बात कहाँ से सीखी। इस बच्चे ने वो बात बचपन में ही आपसे सीख ली थी। तो ये एक छोटा सा एग्जाम्पल था जिससे आप समझ गए होंगे कि आपको अपने एक्शंस को कितना कंट्रोल रखना है, अपनी लैंग्वेज को कितना अच्छा या बेहतर रखना है, जिससे कि आपका बच्चा कभी भी कुछ गलत ना सीख पाए। लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट कि आजकल पेरेंट्स अपने बच्चों को राइट वैल्यूज देने में नाकामयाब हो रहे हैं। बच्चों को आज़ादी तो दे रहे हैं, लेकिन उन्हें उनकी लिमिट्स बताने में असफल हो रहे हैं। उनके बच्चे ये जान ही नहीं पाते कि उन्हें कहाँ जाना है और कहाँ पर रुकना है, जिसकी वजह से बच्चे बहुत ही आसानी से भटक जाते हैं। और जब बच्चे भटक जाते हैं तो Mata pita को बहुत ही अफसोस होता है। इसलिए मैं सभी पेरेंट्स से कहूँगी कि अपना आचार, विचार, व्यवहार और अपने घर का माहौल बहुत ही सुंदर रखिएगा। एक बात आप अच्छे से समझ लीजिए कि घर के बाहर के माहौल पर आपका कोई कंट्रोल नहीं है। अगर कंट्रोल है तो सिर्फ आपका घर के अंदर के माहौल पर है, अपने बच्चों की परवरिश पर है। देखिए, बच्चे बिल्कुल पेड़ की तरह होते हैं। अगर पेड़ की जड़ें मजबूत होंगी तो आंधियों का कोई असर नहीं पड़ेगा, वो पेड़ बिल्कुल सीधा खड़ा रहेगा। बिल्कुल उसी तरह से बच्चे, अगर हमारे बच्चों में acche sanskar हैं, उनके अंदर अच्छी आदतें हैं, तो बाहर के खराब माहौल में भी बच्चा कभी नहीं बिगड़ेगा। इसलिए आप घर के माहौल को अच्छा रखें और बच्चों को अच्छी आदतों की लगातार प्रैक्टिस कराते रहिए। तो ये थी वो छोटी-छोटी बातें जिनका आपको ध्यान रखना है। चलते-चलते आपसे बस इतना ही कहूँगी कि acche mata pita वो नहीं हैं जिनके पास बहुत सारी दौलत है। Acche mata pita वो हैं जिनके पास acche sanskar हैं और वो अपने संस्कारों को अपने बच्चों में उड़ेल देते हैं।
इसलिए अच्छे इंसान बनिए और अच्छे इंसान बनाइए। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।